नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं limit test for chloride. Topic बहुत सिंपल सा है, लेकिन हम आज इसको एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से रीड करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, because exam point of view से जो limit test से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। लाइक um, काफ़ी टिपिकल टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप सोचेंगे कि इससे क्या क्वेश्चन हो सकता है, सिंपल सा हो सकता है कि limit test chloride किसके किस किस के बीच में रिएक्शन होती है। हाँ, ये तो पूछा जा सकता है कि किसकी प्रेजेंस में होती है, लेकिन इसमें और क्वेश्चन बनते हैं जैसे कि limit test for chloride जो है वो कौन से इक्विपमेंट उसके लिए यूज़ किया जाता है और किस तरह का जो है स्टैंडर्ड chloride solution की कितनी जो है concentration होनी चाहिए chloride की उसमें, ठीक है। और chloride को कंसिडर कैसे किया जाता है, आ, किस तरह की impurity के रूप में इसको कंसिडर किया जाता है, या फिर chloride की जो रिएक्शन है आ, वो टेस्ट जो है वो किसकी प्रेजेंस में किया जाता है chloride का टेस्ट, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं प्रिंसिपल से। Limit test for chloride is based on the reaction of soluble chloride, देखिए NaCl with silver nitrate AgNO3 in the presence of dilute nitric acid HNO3 form silver chloride। देखिए यहाँ पर सोल्यूबल chloride के साथ सिल्वर ने बॉन्ड बना लिया है, बाउंड हो गया है, तो AgCl यहाँ पर निकल गया, plus NaNO3 sodium nitrate अलग निकल गया। अच्छा, which appear as silver nitrate is appear, silver chloride is appear as a solid particle, और ये क्या करता है, ओपोलेसेंस देता है solution को। मीन्स टू से सिल्वर chloride जब बनेगा तो ये हमारे solution को टर्बिड बनाएगा, इसको वाइट बनाएगा, वाइटिश बोल सकते हैं। जैसे ये पानी और दूध को मिक्स करके जो कलर बनता है वाइट वाइट कलर का, ना ही ट्रांसपेरेंट, ट्रांसपेरेंट नहीं होता जो, तो उस तरह का कलर जो है ये देगा solution को। तो इससे हमारे को पता चलेगा कि हाँ इसमें chloride impurity है, ठीक है। तो इसके लिए प्रोसीजर हम इस चेक करते हैं, इसको स्टैंडर्ड के साथ हम चेक करते हैं, टेस्ट सैंपल को लेंगे और स्टैंडर्ड के साथ उसको कंपेयर करेंगे। तो इसमें ये इसका प्रोसीजर है, प्रोसीजर में कुछ नहीं है, इस तरीके का इतना नहीं पूछा जाता है, पर ये है कि इस इससे देखिए यहाँ पर ये बना है कि देखिए solution of chloride in Nessler cylinder, take one M L of zero point zero five eight four five percent weight upon volume solution of sodium chloride in Nessler cylinder. तो क्वेश्चन यहाँ से भी पुटअप हो सकता है कि जो हमारे पास chloride है limit test वो किस इक्विपमेंट में किया जाता है उसका टेस्ट, तो उसको नेस्लर सिलेंडर में किया जाता है, ठीक है। और हम इसमें A G N O three solution, जो ए जी एन ओ थ्री जो है वो जब उसको ऐड करते हैं तो वो जो है chloride के साथ जो है मिक्स हो जाता है और उससे ही हमारे को ओपोलेसेंस और टर्बिडिटी मिलती है, ठीक है। तो ये प्रोसीजर है, इससे तो इतना मेन क्वेश्चन नहीं, सिर्फ ये पूछा जा सकता है कि ये हमारे पास किस, इसका प्रोसीजर कौन से इक्विपमेंट में किया जाता है, टेस्ट chloride किस कौन से इक्विपमेंट में, ये क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है। ऑब्जर्वेशन देखते हैं यहाँ पर जो ओपोलोसेंस होती है, जो टर्बिडिटी होती है, वो जो हमारा सैंपल है उसकी हमेशा कम होनी चाहिए हमारे standard solution से, यही बताया गया है। जो opalescence produce in sample solution is less than the standard solution, ठीक है, तो ही हमारा जो है सैंपल पास होगा। नेक्स्ट रीजंस क्यों हम लोग जो है क्वेश्चन पुटअप हो सकता है, क्यों एच एन ओ थ्री ही यूज़ किया जाता है हमारे को, क्यों इसकी प्रेजेंस में हम करवाते हैं, क्योंकि एच एन ओ थ्री जो है वो एसिडिक है और जो हमारा chloride limit test है वो एसिडिक मीडियम में ही परफॉर्म होता है, ताकि nitric acid is added in the limit test for of chloride to make solution acidic, क्योंकि एसिडिक बनाने के लिए ही किया जाता है, and help silver chloride precipitate to make solution turbid at the end of the process. दूसरा हमारे पास क्या पॉइंट है, ये क्या करता है, जैसे हमने एच एन ओ थ्री लिया है, ठीक है, तो हमारे जो chloride का सैंपल होगा उसमें ऐसा तो नहीं कि और इम्प्योरिटीज़ नहीं होगी, और इम्प्योरिटीज़ फ्री रेडिकल की फॉर्म में प्रेजेंट हो सकती हैं, तो उन फ्री रेडिकल को की प्रेसिपिटेशन ना हो, वो भी प्रेसिपिटेशन ना बनाए, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए हम लोग H N O three use कर रहे हैं इसमें, ठीक है। अगला क्वेश्चन बन सकता है इससे कि कंसंट्रेशन कितनी होनी चाहिए chloride आयंस की, chloride कितनी मात्रा में प्रेजेंट होने चाहिए, ठीक है। तो स्टैंडर्ड जो इसका concentration है chloride आयन का solution में स्टैंडर्ड जो concentration है वो है 25 part, part per million part 25 P P M, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। नेक्स्ट इज कि chloride को किस तरह की इम्प्योरिटीज माना गया है, तो chloride is considered to be an acid radical impurities. तो ये कुछ क्वेश्चन जो है ये इससे बन, बन जाते हैं। पहली हमने बात की थी कि आपका जो ये एक कौन सा इक्विपमेंट इसके लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, तो ये भी क्वेश्चन बनता है इससे, क्योंकि जैसे हमारा आर्सेनिक के लिए दूसरा इक्विपमेंट यूज़ किया जाता है उसको नेशनल सेंटर में नहीं परफॉर्म किया जाता, तो एक क्वेश्चन ये एक बन जाता है हमारे पास कि इसके लिए इक्विपमेंट नेशनल सिलेंडर। दूसरा हमारे पास एच एन ओ थ्री हम क्यों यूज़ करते कर रहे हैं इसमें, या फिर आ, कौन सा आ, किसकी प्रेजेंस में जो है हम आ, chloride टेस्ट करते हैं, तो सिल्वर नाइट्रेट की प्रेजेंस में करते हैं। और concentration chloride कि, की कितनी होनी चाहिए स्टैंडर्ड chloride solution में, तो 25 पीपीएम होनी चाहिए। और chloride जो है वो कंसिडर्ड कैसा कि, किस तरह से किया जाता है, उसको एसिड रेडिकल इम्प्योरिटीज़ के रूप में जो है कंसिडर किया जाता है। तो thank you so much. ये कुछ पांच क्वेश्चन इससे हमें बन गए हैं, चार पांच क्वेश्चन हमारे इसी से बन चुके हैं। तो thank you so much for watching the video. अगर पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you so much.